दर्शकों, आगामी 10 फरवरी को 2019 में परिचय सम्मेलन होने जा रहा है अखिल भारतवर्षीय ब्राह्मण महासभा का। हमारे बीच में सतबीर शर्मा जी हैं। शर्मा जी, क्या अपील करना चाहेंगे 10 फरवरी के लिए जो परिचय सम्मेलन होने जा रहा है?
मैं हम तो यही अपील करनी चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा ब्राह्मण इसमें संस्थाएं शामिल हों, ज़्यादा से ज़्यादा सदस्य शामिल हों और सबसे ज़्यादा जो प्राथमिकता ये होनी चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ युवक युवतियों का रजिस्ट्रेशन हो और उनका आपस में परिचय हो और ये सफल हो, कामयाब हो।
जी। जी। लगभग देखने में आ रहा है कि भारतवर्षीय ब्राह्मण महासभा दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है।
हाँ, जितने भी ब्राह्मण संगठन हैं हमारे इसमें, मैं वर्ल्ड ब्राह्मण फेडरेशन का महासचिव भी हूँ और प्रांतीय ब्राह्मण समाज का पूर्वी दिल्ली का अध्यक्ष भी हूँ।
जी। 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 जी।
लेकिन अभी तक किसी भी संगठन ने इस तरह की कार्यप्रणाली पर जोर नहीं दिया। छठा अगर ब्राह्मण परिचय सम्मेलन है तो ये भारतवर्षीय ब्राह्मण समाज के द्वारा ही है।
शर्मा जी, यमुना विहार में होने जा रहा है?
हाँ, यमुना विहार में गीता भवन में होने जा रहा और हम यमुना विहार में ही रहते हैं, इसलिए हमारी और भी ज़्यादा जिम्मेदारी है।
जी। जी।
हम इसमें जितना भी होगा कोशिश करेंगे, अपनी जितनी भी तन मन धन से पूरा साथ देंगे।
शर्मा जी, वहीं मैं बात करूं अब आरक्षण की, इस आरक्षण की आग से देश जल रहा है।
देखो, ऐसा है, आरक्षण तो ये ए, सारे नेताओं की देन है ना, कांग्रेस कांग्रेस की भी जितने भी नेता हैं वो सब इस पे जातीय आधार पे बटे हुए हैं, इसी पे हमको बांटते रहते हैं।
जी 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 जी। जी।
हमारा तो विचार शुरू से ये है, हमें ब्राह्मण समाज को कोई, मेरे विचार से ब्राह्मण समाज को आरक्षण नहीं चाहिए।
जी।
हमें आरक्षण आर्थिक आधार पे चाहिए, जो कि ये गरीब ब्राह्मणों में भी हैं, जाटों में भी हैं, गुजरों में भी हैं, दलितों में भी हैं, वाल्मीकियों में भी हैं, सभी में हैं।
जी। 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 बिल्कुल ठीक बात है।
तो ये आरक्षण जो है इसमें जातीय आधार पर ना होकर आर्थिक आधार पर होना चाहिए।
जी जी जी। कुल मिलाकर के जिसको जरूरत है उसको आरक्षण दे दो।
हाँ, जिस कुल मिला के अभी तक जो हमारे देश की है यही विडंबना है कि हमारे देश में अभी तक जिन लोगों को आरक्षण की ज़रूरत है उनको आरक्षण मिलता ही नहीं है।
जी। जी।
जो लोग आरक्षण का फ़ायदा उठा रहे हैं वो आरक्षण के काबिल ही नहीं है।
शर्मा जी, वहीं बात करें हमारे जो नेता हम संसद में, लोकसभा में, रा, राज्यसभा में भेजते हैं, विधानसभा में भेजते हैं, वो पंगु क्यों बन जाते हैं हमारे समाज के लोग?
बस ऐसा है, वो वोट के कारण, वोट की राजनीति के कारण, हालांकि उनको वो लोग वोट भी नहीं देते, वोट भी हमारा सवर्ण समाज ही ज़्यादा उन लोगों को देता है, लेकिन फिर भी वो हमें प्राथमिकता नहीं देते और प्राथमिकता उन्हीं लोगों को देते हैं।
जी। जी। जी जी जी।
और ये हमारी जितने भी सवर्ण समाज है इनका संगठन ना होना इसकी सबसे बड़ी कमजोरी है।
जी। जी। शर्मा जी, ऐसे में उन नेताओं के बारे में क्या कहना चाहेंगे जो हम लोगों की आवाज़ बन करके उठानी चाहिए जबकि नहीं उठाते?
भाई उन नेताओं के बारे में तो यही है कि हम सबको संगठित होकर एक इकट्ठे होकर आवाज़ उठानी चाहिए कि भाई अगला जो 2019 का चुनाव है उसके लिए फिर हम अभी अगर आपने सही काम नहीं किया तो उसके विषय में हमें सोचने के लिए मजबूर होना पड़ेगा।
जी। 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 अभी तक तो कोई पॉजिटिव रिस्पांस है नहीं।
अभी तक कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स नहीं है तो, लेकिन यह है कि हमारा भी तो अभी तक कोई संगठन इस तरह के का भी आगे नहीं बढ़ा कि जो एक संगठित होकर ऐसी मांग उठाए के भी हमारा भी ध्यान रखा जाए।
जी। अगर हम बात करें उत्तर पूर्वी लोकसभा की तो मनोज तिवारी ने कौन से हमारे लोगों की आवाज़ उठाई?
देखो, हमारी आवाज़ तो जब मैं कह रहा हूँ कि हमारी ये जो जितने भी सवर्ण है, सवर्ण समाज की आवाज़ तो अभी तक किसी ने प्राथमिकता के आधार पर उठाई ही नहीं है।
जी।
सवर्ण समाज जो भी है आज अपने दम पर है, और उसमें भी खासकर राजपूत, बनिया और ब्राह्मण, यही तीन ज़्यादा।
जी। जी।
और मैं ये मानता हूँ, हम ये मानते हैं कि इनको आरक्षण की ज़रूरत नहीं है, लेकिन हमें आरक्षण की आर्थिक आधार पर ज़रूरत है।
जी। आर्थिक आधार पर, जी।
हमें कोई विरोध नहीं है कि आरक्षण नहीं होना चाहिए, आरक्षण होना चाहिए, लेकिन आरक्षण आर्थिक आधार पर होना चाहिए और आरक्षण वहाँ तक पहुँचना चाहिए जहाँ उसकी ज़रूरत है।
जी। क्योंकि देखने में आ रहा है 2019 के चुनाव के अंदर स्वर्ण समाज ने यह फैसला किया है कि हम नोटा का बटन दबाने जा रहे हैं।
भाई इस पे तो मैं बताऊंगा कि मैं नोटा के बटन को तो नहीं कहूँगा।
जी।
इसमें जो हमारा सोच है, हमारा सोच तो ये है कि मेरा पर्सनल सोच तो ये है कि हमें आने वाले 2019 के चुनाव में एक बार, चाहे हमें मोदी ने कुछ किया है नहीं किया, हमें एक बार आने वाले चुनाव में मोदी जी का साथ जरूर देना चाहिए।
जी। जी। जी।